26 सितंबर से खिला जा सकता है IPL 2020 BCCI कर रही है तैयारी IPL 2020 यानि इंडियन प्रीमियम लीग को लेकर ऐसी खबरे आ रही है कि BCCI इस लीग को 26 सितंबर से कराने की योजना बना रही है हाली में बोट के अध्यक्च सुरब गांगोली ने साप किया था कि वो किसी भी कीमत पर इस लीग को कराने के लिए प्रतिवन्ध है और इसे बिना दर्सकों के भी कराया जा सकता है बही करकेट औस्टेलिया ने भी मंगलवार को साफ किया है कि T20 वर्ल्ड कप 2020 का आयोजन इस साल अवास्तविक लग रहा है मुंबई मिरर की रिपोर्ट की मुताबित IPL 2020 का आयोजन सितंबर के आखरी में नवंबर के सुरूबात तक किया जा सकता है उम्मीद की जा रही है कि इसका आयोजन जब भी सितंबर से होगा इसे 8 नवंबर तक किया जा सकता है ये तारीक औस्टेलिया में होने वाले T20 वर्ल्ल कप संभावित रद्ध होने की अधीन है सितंबर में सुरू होने वाले IPL के ज़्यादतर मैच साउट अफरीका में खेले जाएंगे क्योंकि मानसून उस हिस्से में कम समय ज़्यादा गंभीन नहीं होगा ऐसे इस्तिती में उम्मीद है कि चैननाई और बैंगलॉर इसकी मेजवानी की रेस में सबसे आगे है तो IPL का आदा हिस्सा मुंबई में कराया जा सकता है मुंबई PCCI की पहली पसंद है क्योंकि यहां पर चार इंटरनेशनल स्टेडियम है यहां के कई होटल स्टेडियम की नजदीक हैं जिसमें खिलाडियों को आसानी होगी लेकिन COVID-19 के बढ़ते केस ने IPL की पतिवंद को निरास किया है यही नहीं उम्मीद तो यह भी की जा रही है कि इसका आयोजन करनाटक और तमिल लांडू में भी किया जा सकता है वेन्यू पर कराया जा सकता है रिपोर्ट में ये भी कहा जा रहा है कि IPL की टीमों का अधिकारिक तोर पर इसकी जानकारी नहीं दी गई है लेकिन इन विकल्पों पर आपचारिक तरीकी से चर्चा की जा रही है IPL में आपकी फैबरेट टीम कौन सी है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार